अस्सलाम वालेकुम, वेलकम दोस्तों। दोस्तों आज हम ये जो आपने थंबनेल पर देखा होगा ग्रीन कलर की कटर मशीन है, इसका मॉडल है EC4। तो आज हम उसकी जो field winding है इसको वाइंडिंग करने वाले हैं। तो ये वाइंडिंग जो है अगर आप मार्केट में ख़रीदने को जाएंगे तो चार साढ़े चार सौ रुपये के लगभग आती है, लेकिन हम अगर इसको खुद वाइंडिंग करते हैं तो बहुत कम बजट में ये हमारे को वाइंडिंग होके मिल जाती है और कभी-कभी दुकान पर ये वाइंडिंग अवेलेबल भी नहीं होती। तो आज हम इसकी वाइंडिंग हाथ से करके आपको बताएंगे, तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक ज़रूर देखें। और जो आपने इसको, आप अगर पहली बार काम कर रहे हो तो इसको किस तरह से मशीन के अंदर से निकालते हैं, अगर आपको वो वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, आप चाहे तो वहाँ जाके देख सकते हैं। तो ये जो EC4 जो ग्रीन कलर की planet power की जो कटर मशीन होती है उसकी ये field winding है। तो चलिए ध्यान से देखिएगा, और जो साथी चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो ये है हमारे पास में कॉपर वायर तेईस नंबर, तो ये 23 नंबर हमारे पास में कॉपर वायर है, इससे हम इसको वाइंड करने वाले हैं। तो इसके अंदर दोस्तों 120 टर्ने हम लगाएंगे, तो ध्यान से देखिएगा आप हम किस तरह से इसको लगाएंगे और एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इसके जो connection है वो बहुत अलग तरीके से लगते हैं। अगर आपने इस वीडियो को कंप्लीट नहीं देखा तो आप connection इसके सही से नहीं कर पाएंगे, फिर आपको फिटिंग करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो चलिए अब हम इसको वाइंडिंग करना शुरू करते हैं। हाँ, तो देखिए पहले मैं आपको एक बात बताना भूल गया इसकी। तो आपको जो पेपर है, इसके जो पेपर ये मैंने बनाए हैं पेपर, ये सात नंबर फिल्म पेपर से मैंने बनाया है। तो आप देख सकते हैं इसको आपको सात नंबर फिल्म पेपर को कट करना है और जिस तरह से इसका आपको शेप दिखता है उसी तरह से आपको इसके हिसाब से इसको फोल्ड करना है, जैसे मैंने किया है। आप देखिए ये, और ये शेप अगर आपने सही बनाया तो ये पेपर इसके अंदर बिल्कुल परफेक्ट जाके बैठ जाएगा। तो आपको इस तरह का पेपर इसमें बनाना है और पेपर जो है थोड़ा-थोड़ा इससे बाहर की साइड में थोड़ा बड़ा होना चाहिए, दोनों साइड से ये देखिए आप थोड़ा-थोड़ा बड़ा है। तो चलिए अब इसको हम वाइंडिंग शुरू करते हैं। तो पहले मैंने ये ले लिया है हमारा वायर। अब ये जो पहला जो सिरा है, जो ये हमारा पहला जो सिरा है ये हमारा इलेक्ट्रिक का होगा, जो इलेक्ट्रिक पर जाएगा। तो इस तरह से हम इसको पहला हमने टर्न पूरा किया है। अभी ये जो ये जो हमारा पहला सिरा है हम इसको इधर कहीं भी रख देते हैं ताकि हमको अड़चन ना दे। तो हमने ये एक टर्न पूरा किया। ये देखिए इसको इस तरह से हम ये दूसरा। तो आपको हर टर्न पर इसको खींचते रहना है, टाइट आनी चाहिए आपकी वाइंडिंग। ये देखिए इधर से भी हमारे दो टर्न इधर आ चुके हैं। तो हमको हर इसके ऊपर इसको खींचना है और हर 20 टर्न पर हमें एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको अंदर से दबाना है। इस तरह का स्क्रू ड्राइवर लेके हम यहाँ से डाल के इसको इस तरह से अंदर दबाएंगे ताकि हमारे जो तार है वो ज़्यादा ऊपर ना आए। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। ये हमने दो टर्न हो गए, ये हमारा हो गया तीसरा टर्न। बहुत जल्दी हो जाता है दोस्तों, आसान भी बहुत है और सबसे ख़ास बात यह है कि बहुत कम में पड़ता है हमको। इसमें 120 ग्राम वायर लगता है हमको। तो चलिए मैं फटाफट से अभी पहले ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो जाए, मैं एक आपको कॉइल कंप्लीट करके बताता हूँ।
हाँ तो देखिए दोस्तों, ये हमारे 120 टर्न हमने कंप्लीट कर लिए हैं। बहुत अच्छे से ये 120 टर्न अंदर बैठ चुके हैं। तो ये पहला जो सिरा हमारा ये इलेक्ट्रिक वाला है और ये जो दूसरी साइड का ये हमारा कार्बन ब्रश का है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो इलेक्ट्रिक है वो इलेक्ट्रिक में ही जाना चाहिए, जो कार्बन ब्रश पे हो कार्बन ब्रश पर ही जाना चाहिए। तो चलिए पहले मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ, फिर आपको हम दूसरी जो साइड की जो वाइंडिंग हमारी बची है वो भी करके बताएंगे आपको कंप्लीट। तो दोस्तों ध्यान से देखना, इसके connection जो है आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम इसको ऊपर की साइड कर देते हैं। अब चलिए हम शुरू करते हैं। तो ये जो पहला सिरा हमारा जो ये इलेक्ट्रिक पर जाने वाला है, तो ये आपको याद ध्यान रखना है कि इलेक्ट्रिक पर जाने वाला सिरा है। तो चलिए हम इसको पहले इस तरह से अंदर डाल के ये जो नीचे हमारा जो पहला सिरा है उसको हम किधर भी एक साइड में नीचे की साइड दबा देंगे ताकि हमें किसी तरह की अड़चन ना जाए। अब हम इसको इस तरह से लगाना शुरू करेंगे। तो ये हो गया हमारा एक टर्न। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे एक दो टर्न हो चुके हैं। ये इस तरह से हम 120 टर्न लगाएंगे और हमें इसे खींचना है, ज़्यादा ज़ोर से भी ना खींचे ताकि पेपर नहीं फटना चाहिए। और ये स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम हर 20 टर्नों पर इसको दबाएंगे। तो आपको यहाँ से इसको दबाना है। तो चलिए मैं फटाफट से इसको भी 120 टर्न पूरे करके बता देता हूँ आपको। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो ये अभी ये कंप्लीट होने पर है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। और दोस्तों जो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो चलिए ये हो गए हमारे 120 टर्न पूरे कंप्लीट। तो देखिए बहुत अच्छे से ये वाइंडिंग हो चुका है। अब वही जो हमारा पहला सिरा है ये इलेक्ट्रिक वाला है, ये दूसरा हमारा कार्बन ब्रश पर जाने वाला है। तो आपको इसी तरह से सभी टर्नों को राइट साइड की ओर घुमाना है। और अब देखिए आप ये, ये हमारा जो कार्बन ब्रश का वायर है और ये हमारा दूसरा कार्बन ब्रश का वायर है जो आमने सामने है, और ये दोनों हमारे इलेक्ट्रिक के वायर है जो एक स्विच पे जाएगा और एक वाइंडिंग में जाने वाला है। तो इस तरह से आपको करना है। अब मैं आपको इसके connection बताऊंगा और आपको इसको शेप देना है, जैसे कि हमारा जो रोटर है वो अंदर जाते टाइम अड़चन ना दे। तो आपको इसको, इसको एक लकड़ी आपके वहाँ पर एक गोल ऐसी लकड़ी लेना है आपको, तो आपको लकड़ी की मदद से इस तरह से एक लकड़ी की मदद से इसको नीचे इस तरह से पकड़ के ठोकना पड़ेगा ताकि रोटर जाने में कोई दिक्कत ना जाए। और दोस्तों बहुत अच्छे से ही हो जाती है। अभी हम इसको इस तरह के शेप देंगे, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये पीछे हो चुकी है। अब हम इसको धागे की मदद से बैक साइड से इसको बांध के पहले कंप्लीट कर देते हैं। तो चलिए थोड़ा सा पहले मैं इसको शेप दे देता हूँ। तो आपको इस तरह से शेप देना है। और अब हम आपको इसके connection भी बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को एकदम बिना स्किप करे ध्यान से देखते रहिए। मेरा वादा है कि अगर आप ये देख लेंगे पूरा वीडियो तो आप field winding बहुत आसानी से बना सकते हैं। और हमारे चैनल पर बहुत ही जेन्युइन तरीके से और अच्छे तरीके से किसी भी चीज़ को बताया जाता है, तो आप हमारे चैनल पर जुड़ सकते हैं। आपको हर तरह की जो जानकारी यहाँ पे अच्छे से प्रोवाइड की जाती है। तो देखिए मैंने इसको पीछे की साइड से भी धागे से बांध दिया है। अब हम सामने की जो साइड है उसको connection करेंगे किस तरह से, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको ये जो वायर है इसको अच्छे से छील लेना है, या आप इसको जला भी सकते हैं। इस पर जो इंसुलेशन होता है पॉलिश, उसे आपको रिमूव करना पड़ेगा, नहीं तो connection नहीं मिलेंगे। तो ये दो लीड है हमारे पास में। ये जो रेड कलर की छोटी लीड है हम ये कार्बन ब्रश के लिए इस्तेमाल करेंगे, और ये जो बड़ी वाली लीड है हम इसको इलेक्ट्रिक के वायर के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए पहले मैं आपको जो ये हम कार्बन ब्रश पे जो छोटे वायर लगाने वाले हैं मैं ये आपको लगा के बता देता हूँ। तो आपको इस तरह से इसको अच्छे से टाइट करना है, थोड़ा भी लूज़ ना रहने पाइए, क्योंकि अगर लूज़ रहेगा तो ये स्पार्क होके connection ख़राब हो सकते हैं। तो आपको इस तरह से अच्छी तरह टाइट कर लेना है इसको। और अब हम इसके ऊपर जो तीन नंबर स्लीव पाइप लगाएंगे, क्योंकि ये एक एम एम के वायर है, इसके ऊपर तीन नंबर का स्लीव पाइप जाता है। तो चलिए इस तरह से हम एक टुकड़ा लेके इसको लगा देते हैं। ये हो गया हमारा कार्बन ब्रश का एक वायर। अब आपको मैं बताने वाला हूँ कि दूसरे connection हम किस तरह से करेंगे, तो आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखना है। तो ये हो गया हमारा एक कार्बन का वायर। अभी हम जो, जो हमारा जो दूसरा कार्बन का वायर है <clears throat> हम इसको पहले इलेक्ट्रिक के जो वायर है, ये जो वायर है हमको दोनों भी एक ही साइड से लेने पड़ेंगे। तो हम इसको एक ही साइड से इसके लिए लेंगे कि पीछे की साइड से ये जाने वाले, तो इसको हम स्लीव पाइप भी लंबी साइज़ के लेंगे ताकि जब बॉडी में हम डालें तो वायर हमारा छील ना जाए। तो ये हम ये लंबी वाली स्लीव पाइप लेंगे। तो पहले हम एक नंबर का स्लीव पाइप का टुकड़ा इसके अंदर डाल देते हैं, क्योंकि हमें इस साइड के वायर को अब इस साइड में लेना है। तो हम इसके अंदर एक नंबर स्लीव पाइप का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि ये वहाँ से खुला नहीं रहना चाहिए ताकि बॉडी पे ना लगे। अब हम ये लंबी जो हमारी लीड है हम इसको ले लेते हैं और अब हम इसके अंदर इसको लगाने वाले हैं। तो आपको ये भी बहुत अच्छी तरह से टाइट करना है। तो चलिए हम इसको फटाफट से अच्छी तरह से टाइट करके इसमें लगा देते हैं। और हम इसके अंदर जो है एक लंबी स्लीव पाइप लेंगे तीन नंबर और उसको लगाएंगे।
तो आपको पेंचिस से भी इसको अच्छे से टाइट करना है। अब आप देख सकते हैं ये इस साइड में बांधने के लिए रेडी हो चुकी है। अब ये यहाँ तक हमें ये लंबी स्लीव पाइप लगाना है, क्योंकि ये बॉडी के पीछे से इधर पीछे के साइड से आती है और जो कार्बन ब्रश के वायर है वो सामने के साइड से जाते हैं। तो हमें इसको लंबी स्लीव पाइप लगाना है। तो आप देखें, अब मैं फटाफट से इसको भी स्लीव पाइप डाल देता हूँ। दोस्तों ये connection जो है आपको बहुत अच्छे से करना है। अगर आपने इसको सही connection किया तो आपको फिटिंग में कोई दिक्कत नहीं जाएगी, और अगर आपने connection में कुछ भी गलती कर दी तो आपको बहुत दिक्कत हो सकती है। तो देखिए आप ध्यान से इसको इस तरह से हम यहाँ पे बांधेंगे ताकि ये स्लीव पाइप जो है नीचे तक चली जाए। देखिए आप, तो इस तरह से हमको अभी दूसरा वाला जो हमारा जो इलेक्ट्रिक वायर है हम इसको भी एक लीड लगा के, इसको भी एक लंबा स्लीव पाइप लगा के इसको भी साथ में बांध देंगे फिर अब। तो देखिए आप, उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा। अगर आपका इससे रिलेटेड कुछ भी आप जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो देखिए अब हम इसको इस तरह से बिल्कुल अच्छी तरह से टाइट करके हम इसके अंदर भी एक स्लीव पाइप डाल के बांध देते हैं। और दोस्तों आप किसी भी तरह की वाइंडिंग से रिलेटेड कोई भी जानकारी जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, या हम किस तरह का वीडियो बना के डालें आप वो भी कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। हम आपकी हेल्प करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। जो नए कारीगर हैं वो हमारे साथ में जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम हर तरह का वीडियो बनाते रहते हैं, हर तरह की जानकारी प्रोवाइड करते रहते हैं। तो ये देखिए आप, हम इसको तीनों को एक साथ यहाँ पे बांध देंगे धागे की मदद से। तो चलिए हम इसको फटाफट से धागे की मदद से यहाँ पे बांध देते हैं। तो दोस्तों अभी ये जो तीनों वायर एक जगह हम बांध रहे हैं तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक के दो वायर है वो इसी जगह से पीछे की साइड में जाने वाले हैं, जिस जो हमारे हैंडल के अंदर जाते हैं। जो एक वायर स्विच पर आता है और एक वायर जो डायरेक्ट वायर पर जाता है। तो ये चलिए मैं फटाफट से इसको बांध के आपको बता देता हूँ। फिर आपको इसको शेप देना है और इंसुलेशन डाल के इसको आप दो या चार घंटे के लिए सूखने के लिए रख सकते हैं। उसके बाद आप इसको फिट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने बांध दिया है। अभी इस तरह से ये हमारा हो गया कार्बन ब्रश का वायर, और दो हमारे जो इलेक्ट्रिक के वायर है वो इस साइड से पीछे चले जाएंगे जो स्विच में आने वाले हैं। तो आप देखिए ये इस तरह से बन चुकी है। अभी हमको इसको भी ऐसा रखना है कि यहाँ पे जो स्क्रू आएगा उसके अंदर ये वायर हमारा बीच में नहीं आना चाहिए। वैसे तो इसके ऊपर स्लीव पाइप है, कोई प्रॉब्लम नहीं देता ये। अब हम जो दूसरा वायर है हमारा, जो एक साइड का हमारा कार्बन ब्रश का वायर बचा है, हम उसको भी लगा के कंप्लीट कर देते हैं।
तो देखिए आपको इस तरह से इसको भी कंप्लीट करना है और अच्छा टाइट करना है। और अब हम इसके ऊपर भी एक छोटा सा स्लीव पाइप का टुकड़ा लगा सकते हैं। फिर इसके ऊपर जो इसके साथ में जो गोल गोल स्प्रिंग होते हैं वो हम इसके ऊपर बाद में जॉइंट कर लेंगे। तो चलिए मैं इसको भी फटाफट से एक स्लीव पाइप का टुकड़ा डाल के बांध के आपको बता देता हूँ। तो देखिए ये पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है तो और बहुत अच्छी फिनिशिंग भी आई है इसकी और ये बहुत अच्छी सर्विस देती है, बहुत अच्छा वर्क करती है, स्पीड भी बहुत ज़्यादा होती है। तो देखिए इस तरह से आपको सभी को बांध देना है और आप अपने आप, आप आपके हिसाब से भी इसको कर सकते हैं। जैसे आ, हर कारीगर की अपनी अपनी कोई स्किल होती है, आप उसके हिसाब से भी उसको कर सकते हैं। तो देखिए बहुत अच्छे तरीके से ये field winding हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम इसको थोड़ा सा शेप और देंगे और आपको भी इसको अच्छा सा शेप देना है ताकि आपका रोटर इसके अंदर डालने के वक्त में कोई दिक्कत ना दे। तो बहुत अच्छी वाइंडिंग हो चुकी है दोस्तों। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। पूरा देखा है आपने तो अच्छा ही लगा होगा। तो जो वीडियो पे नए हैं वो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पे आपको हर हर रोज़ नया सीखने को मिलता है। हम है ab naya Sikho.